तो दोस्तों, LG अपने Smart TVs के लिए एक न्यू ऑपरेटिंग सिस्टम पे वर्क कर रहा है जिसका नाम है River os, जो कि वेब ओएस से बेटर होने वाला है, क्योंकि इसमें आप अपनी होम स्क्रीन को अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज कर सकते हैं और फैमिली के अदर मेंबर्स भी अपने अकॉर्डिंग अपनी अपनी होम स्क्रीन को कस्टमाइज कर सकते हैं। तो इसके अंदर कस्टमाइजेशन का काफ़ी स्कोप होने वाला है और इसमें हैंड्स फ्री वॉइस असिस्टेंट भी आता है, तो आप वॉइस कमांड्स की हेल्प से टीवी को कंट्रोल कर सकते हैं। और इसमें पैचवॉल के जैसा इंटरफेस मिलने वाला है जिसमें आप सारे कंटेंट प्रोवाइडर्स का कंटेंट एक स्क्रीन में देख सकते हैं। वैसे फायर टीवी स्टिक में भी कुछ इसी तरह का इंटरफेस मिलता है और इस तरह के इंटरफेस में कंटेंट को सर्च करना काफ़ी ईजी हो जाता है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि अगर ये इतना ही अच्छा है तो टीवी सस्ता क्यों होने वाला है। वैसे ज़रूरी नहीं है कि टीवी सस्ता हो, लेकिन River os का मेन पर्पज़ है यूआई के अंदर इनबिल्ट एड्स, मतलब आपको यूज़र इंटरफेस में जगह-जगह पर एड्स दिखाई दे सकते हैं और LG के लिए एक रिवेन्यू का नया मेथड हो सकता है। तो LG इस पर्पज से टीवी की प्राइसिंग थोड़ी एग्रेसिव रख सकता है और River os के टीवीज आपको 2021 के एंड तक या 2022 के स्टार्टिंग में मिल सकते हैं। तो क्या आप ऐसा टीवी परचेस करना चाहते हैं जिसके यूआई में एड्स हों, जिसकी होम स्क्रीन पे आपको जगह-जगह पर एड्स दिखाई दें? आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं। और अगर आप इसी तरह के और वीडियोस देखना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आपकी नोटिफिकेशन मिस ना हो।